चलो गाइज, आज तो फिर बात करते हैं कि what are the options for international students जो कनाडा में हैं और जो कनाडा आने चाहते हैं, कि उनके पास क्या PR ऑप्शंस हैं on provincial nominee programs for international students in Canada. Her student जो इधर आता है कनाडा में या कनाडा में है या कनाडा आना चाहता है, वो यही चाहता है कि उसको जल्दी से जल्दी की कनाडा की PR मिल जाए और कनाडा की PR के बाद वो कैनेडियन पासपोर्ट होल्डर बन जाए। तो कुछ ऑप्शंस जिस वीडियो में डिस्कस करें कि भाई क्या पाथवे या रूट ले सकते हैं कंसिडरिंग द करंट सिचुएशन कि भाई express entry ड्रॉज कम हो रहे हैं, Canadian Experience Class जो है, जो यहाँ पे internationalstudents हैं उनके लिए ऑप्शन नहीं है। इस वीडियो को पूरा देखो, समझ आ जाएगी कहानी। Hello guys, so welcome back. आज हम लोग डिटेल में बात करते हैं uh, कि क्या अब चॉइसेस हैं, क्या चांसेस हैं हमारे लिए internationalstudents के लिए कि उनके पास PNP. देखो, रीसेंट आर्टिकल में मैंने यही देखा था, आप लोगों ने कैनेडियन में पढ़ा ही होगा, जो रीसेंट आर्टिकल आया था IRCC की तरफ से, उन्होंने यही बोला था कि हम लोग जो हैं वो फेडरल स्किल्ड वर्कर्स ड्रॉज, जो वो ड्रॉज होते हैं जो express entry के ड्रॉज होते हैं, जो लोग बाहर से आते हैं, वो अब इतने नहीं होंगे क्योंकि बैकलॉग इतना पड़ा हुआ है, हमें उनको ही प्रोसेस करना है। फिर एक और बात चली थी कि tr to pr आएगा। tr to pr उन स्टूडेंट्स के लिए था जो यहाँ पे ऑलरेडी कनाडा में है, लेकिन ये जो वीडियो है वो सबके लिए, जो स्टूडेंट्स कनाडा में हैं या जो स्टूडेंट्स कनाडा आना चाहते हैं। तो अब बात यहाँ पे ये बनती है कि भाई आपके पास क्या ऑप्शंस हैं। तो मेजॉरिटी ऑफ द स्टैट्स ये कहता है कि जो कैनेडियन स्टैटिस्टिक्स ये कहता है कि एटलीस्ट 70 टू 80% स्टूडेंट जो कनाडा में लैंड करते हैं या जो आना चाहते हैं वो टोरंटो में आना चाहते हैं, वैंकूवर में आना चाहते हैं। और अगर मैं प्रोविंशियल वाइज बात करूँ तो लोग ब्रिटिश कोलंबिया में आना चाहते हैं जहाँ पे मैं खुद हूँ, और लोग ऑन्टेरियो में आना चाहते हैं जहाँ पे ज़्यादातर हमारे देसीज हैं, टोरंटो हो गया और बाकी सारी लोकेशंस हो गई। तो गाइज अब इनके पास ऑप्शन जो है, अब जो रीसेंट आर्टिकल ये कहता है कि भाई एक तो हम लोग एफ एस डब्ल्यू ड्रॉज नहीं कर रहे, लोगों को बाहर से हम एक्सपीरियंस बेसिस पे नहीं बुला रहे, जो यहाँ होंगे हम उन्हीं को प्रोसेस करेंगे, और अगर हम बुलाएंगे भी ना तो हम लोग प्रोविंशियल बेसिस पे बुलाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा जो नेक्स्ट कोटा है कैनेडियन एम्बेसी का वो है प्रोविंशियल नॉमिनी प्रोग्राम्स का। तो इस वीडियो के अंदर मैंने दो प्रोविंसेस को डिटेल में डिस्कस करूंगा कि हम लोगों as, as an international student हमारे पास क्या ऑप्शंस है फॉर Permanent Residency PR।
ओंटारियो के अंदर और ब्रिटिश कोलंबिया के अंदर। तो ओंटारियो ब्रिटिश कोलंबिया के अंदर हम वन बाय वन डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। ओके गाइस, तो सबसे पहले अगर मैं प्रोविंस की बात करूं तो मैं सबसे ज़्यादा कनाडा का पॉपुलेटेड प्रोविंस है ओंटारियो। ओंटारियो के अंदर मेजर उनकी जो सिटी आ जाती है वो आती है टोरंटो। अब अगर मैं टोरंटो के अंदर बात करूं तो मेजॉरिटी International Students जो आता है कनाडा के अंदर वो टोरंटो ही लैंड करता है in majority of the cases, क्योंकि टोरंटो के अंदर जो है वो हमारी देसी पब्लिक बहुत ज़्यादा है। इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक हब भी कनाडा के लिए जो है वो वही है, क्योंकि वहाँ पे जॉब्स ईजी अवेलेबल हैं, सारी इंडस्ट्रीज़ वहाँ पर हैं, सब कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कनाडा की तरफ से वहीं पर ही होती हैं। तो इंसान तो वहीं जाएगा जहाँ पे जॉब्स होंगी, क्योंकि यहाँ पे कनाडा में सर्वाइवल तो है ही जॉब्स पे। तो International Students के लिए क्या PR ऑप्शंस हैं तो मैं आपको बताता हूँ। I think majority of the videos में आप लोग मेरी पुरानी वीडियोस भी जाके देखेंगे तो उसमें मैंने बोला है कि भाई International Student जो हैं यहाँ पे मास्टर्स के प्रोग्राम के लिए आए रादर देन यहाँ पे बैचलर्स या डिप्लोमा पे आने के लिए। तो इसी तरह अगर मैं इस बात को कंडक्ट करूँ तो ओंटारियो के अंदर जो है वो इनकी International Graduate Stream होती है। International Graduate Stream के अंदर इनके पास क्या होता है कि आपकी जो ग्रेजुएशन है दैट इज़ मास्टर्स होनी चाहिए या आइदर Ph.D होने चाहिए। अगर आप मास्टर्स हो और आप Ph.D हो तो आपके एक्सपीरियंस की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती, आप डायरेक्टली ओंटारियो के प्रोग्राम में आप ऑफर जो है वो PR के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये पॉइंट यहाँ पे आप लोग को मैटर करता है, राइट। उसके बाद हम लोग अगर ओंटारियो के अंदर बात करें तो आपको ये जहन में रखना है कि जैसे आप ग्रेजुएट हो उसके दो साल के अंदर अंदर आपको अप्लाई कर देना है Provincial Nominee Program के लिए एज पर ओंटारियो, राइट। अगर आप दो साल से और ऊपर हो जाते हो देन आपके लिए वो आ, जो Provincial Nominee Program है वो उसके लिए आप फिर लीगली एलिजिबल नहीं हो। उसके अलावा आपकी एक ये कंडीशन होती है कि आपने एटलीस्ट एक साल प्रोग्राम किया हो, एटलीस्ट एक साल का प्रोग्राम किया हो, ये नहीं कि एक साल से कम का प्रोग्राम किया है। एट मंथ्स का भी प्रोग्राम या वन ईयर का programme, at least at least eight months जो कि वो एक साल ही होता है, एक साल का प्रोग्राम या दो साल का प्रोग्राम जो है वो इस जो International Students यहाँ पे आ रहे हैं, जो यहाँ पे हैं, वो एटलीस्ट ये बात को जो है वो कंसिडर करें। ओके गाइस, जैसे ओंटारियो की एक पॉलिसी है International Students के लिए जो कि यहाँ पे ग्रेजुएट हैं जो डायरेक्ट PR अप्लाई कर सकते हैं, तो इस ही तरह इस ही तरह ब्रिटिश कोलंबिया की भी एक पॉलिसी है जिसमें हमारे पास International Graduate Stream आ जाती है, जिसको ये लोग कहते हैं एक्सप्रेस एंट्री बीसी। आप जो फाइल्स लगाओगे वो बीसी में ही लगाओगे, लेकिन आपको प्रोविंस जो है वो पिक करेगा। तो express entry British Columbia international graduate stream जो है वो ये कहती है कि आपके पास तीन कंडीशंस हैं। सबसे पहली कंडीशन आपके पास ये है कि आपके पास job offer होनी चाहिए, एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए। आप कहीं पे जॉब कर रहे हो और आपके पास ज़रूरी नहीं है कि एक दो साल का, जैसे यहाँ पे मिनिमम रिक्वायरमेंट क्या है कि आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस हो तो ही आप PR फाइल कर सकते हो, तो तो फिर आप एक्सप्रेस एंट्री में आते हैं। प्रोविंशियल आपको तब सपोर्ट करता है कि बस आपके पास job offer हो या आप जॉब कर रहे हो लेकिन आप अभी इनिशियली स्टार्टिंग में लगे हो ग्रेजुएट होने के बाद।
तो गाइज इसकी एक तो job offer की रिक्वायरमेंट हो गई, दूसरी रिक्वायरमेंट जो है वो ये है कि आप एटलीस्ट एटलीस्ट जो है वो एक मिनिमम इनकम क्राइटेरिया जो है वो आप मैच करते हैं। लेकिन I don't think so कि इनकम क्राइटेरिया इतना मुश्किल है, आप नॉर्मल जॉब भी करोगे तो आपका इनकम क्राइटेरिया मैच हो जाएगा। उसके अलावा एक और इनकी रिक्वायरमेंट है कि आप लास्ट तीन साल में ही पोस्ट सेकेंडरी एजुकेशन आपने कंप्लीट करी हो आखिरी तीन सालों के अंदर। फॉर इंस्टेंस अगर आप 2022 में ग्रेजुएट हुए हो तो आप 2025 से पहले पहले इस PR प्रोग्राम का यूज़ जो है वो आप कर सकते हो Provincial Nominee Program के लिए, ये नहीं कि आप बाद में कर रहे हो। ओके गाइस, तो <laughs> कहानी यहाँ पे आके बनती है कि बहुत सारे ऐसे International Students हैं जो आना चाहते हैं और जो यहाँ पे हैं जिनको इन बारे में पता ही नहीं होता। मैं आपको और भी प्रोविंसेस के बारे में डिटेल प्रोवाइड कर सकता हूँ कि वो ये प्रोविंसेस हैं जहाँ पे आप ग्रेजुएट होने के बाद डायरेक्ट PR फाइल कर सकते हो, एक्सपीरियंस की कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ना एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट है ना जॉब्स की रिक्वायरमेंट है। एक बीसी के अंदर एक जॉब्स की रिक्वायरमेंट है, अदरवाइज किसी भी प्रोविंस में जॉब्स की रिक्वायरमेंट भी नहीं है। तो गाइज I think इस वीडियो में मैंने काफ़ी हद तक क्लियर कर दिया आप लोगों के जो कंसर्न्स हैं कि यार PR PR हर स्टूडेंट्स मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके यही पूछता है कि शज्जी भाई PR कहाँ आसान है प्रोविंसेस में। मेक श्योर ये करो कि आप लोग अपना बैचलर्स आप करो अपने होम कंट्रीज में and then try to catch up with the masters in Canada, because Canada एक ऐसा कंट्री है I personally believe other than all international student destinations where permanent residency options are very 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 high. So I personally believe and I personally recommend you guys that opt for Canada. And अगर और भी कोई प्रोविंसेस हैं आपको जो समझ आता है कि यार इसके ऊपर आप वीडियो बना के बताएं तो आप लोग कमेंट डाउन करो मुझे, और इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करो यार। यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करके नहीं जाते यार, 70% लोग are my viewers are non subscribers, so thank you so much you are watching this video, but do not forget to subscribe my YouTube channel and take care.